इसमें हमारे साथ आम आदमी पाटी के अगर हम बात करें काफी बड़े नेता इसमें डोडा डिस्टिक्स से जो है उबरे हैं और साथ में डिडीशी हैं कारा गुंदो से मैराज मलिक जी, इस समय हमारे साथ बैठे हुए और exclusive बातचीत इनके साथ करेंगे और खास करके अगनीपत पर जो है अगनीपत स्कीम जो लागू की गई है इंडियन गोर्मेंट की तरफ से उस पर जो है वो खास बातचीत करेंगे सर मैं आपका स्वागत करना चाहूंगा सबसे पहले सर मैं जानना चाहूंगा जिस तरह से अगनीपत की जो स्कीम है वो गोर्मेंट ने निकाली है क्या लगता है आपको कितनी सही जो है वो यूथ के लिए देखिए अब पहले तो इन्होंने बेरोजवायी लाई है बेरोजवान को मजबूर किया लोग को मजबूर किया रोजगार पाने के लिए अब जो कुछ मिल रहा है लोग उसे सवीकार कर रहे हैं लेकिन जो आजका नवजवान है वो काफी समझदार है मुझे ये लगता है कि अगनी पद सकीम जो है वो नवजवानों के लिए एक मतलब खतरनाग सकीम साबित होती है वक्ती तो और उन लोगों को लगेगा कि चलो कुछ वक्त के लिए रोजगार मिल जाएगा लेकिन सबसे बड़ी बात इसमें समझने वाली ये है कि 17 साल का बच्चा कौन सी कलास में पड़ता होगा टेंथ में पढ़ता होगा नाइथ में पढ़ता होगा ये तुवल्थ में लेकिन उसका जो केरियर है वो खत्म हो जाता है क्योंकि जो पढ़ने की उमर होती है उस वक्त उसको ये मजबूर किया जा रहा है कि आप फोज में फोज में वो उपर वाले पद पे भी जाना चाहता लेकिन नहीं जा पाएगा चार साल उसको नोकरी करनी है उसके जो सपने हैं वो उसको खतम कर रहे हैं और ये बेरुजगारी का जो इन्होंने माहौल यहां पर क्रियेट किया है अब मजबूर और लाचारी के वज़े से बच्चों के मुस्तक्बिल को रौंदा जा रहा है जो आदमी जो बच्चा मेडिकल में कुछ करना चाहता था या साइंस में जो है कुछ करना चाहता था उसे जो है इसका कैरियर जो है इसी 10 साल 15 साल या 16 साल की उमर में उसे खतम कर दिया जाता है कभी भी हमारे जो पड़े लिखे या अच्छे बच्चे जो है वो कभी भी साइ पिर वैसा करेंगे इनको लगता है कि देश के जो लोग हैं वो देशभक्त नहीं है इन्हें कन्फूजन है लेकिन ये बात इनको समझना जुरूरी है क्योंकि देश के अंदर जो हालात इस वक्त बने हुए हैं ये हालात तो हमें दिखेंगे इन्होंने दो करोड नोकरियां देने की बात की थी लेकिन जब से ये लोग 2014 से सत्था में आए हैं तब से ये लोग नोकरी नहीं दे पाए और आठ साल के बाद जब उन्ने नोकरियां लाएं तो इसके नोकरियां लाते हैं कहीं न कहीं इन्से लोग काफी निराश हैं पुरा देश का युवा जो है य dependency मे कहीं घलत पॉलसी लेकर आए हैं तो ऐसे यूथ में कहूंगा कि ऐसी स्केम को नहीं लाना चाहिए इसे वापस ले लेना चाहिए एक बार फिर समझना चाहिए पुब्लिक डॉमेन में लाना चाहिए जानना चाहूंगा आपके जमू से नेता है उमपरकाश खुजूरिया जी उन्होंने कॉल दिया था एक दिन जमू कश्मीर बंद करने का जो लखनपूर से लेकर हमारा कश्मीर तक और चना वैली पूरा उन्होंने बंद करने का दिया था जिसमें शायद आप भी जो थे वह और आपको हाउस औरेस्ट कर दिया गया था ऐसे बात है डेमोकरेसी एक नाम की रखी है अब यहां डिक्टेटर्शिप है जो सत्ता में है बस उसी का हुक्म चलता है वरना यह चीज़े नहीं होनी चाहिए थी सरकार ने भिल लाया आपोजिशन तो हो नहीं है उसमें अच् देख सकते हैं कि एसकुए जमू कश्मीर के ऐसे हालात हैं ठासे मसनी हैं लोकतंतर था तो लोकतंतर एक तریक से लोगों को मौका देना चाहिए था नहीं दे रहे हैं अब यह देश के अंदर वैसे हालात बना रहे है आपने राजस्थान में देखा आप ने रियासी के मुस्लमानों के मुखालिब बात कर रहे ये काम पाकिस्तान ने भी एक वक्त में किया था कि मुसलमानों को उठा कर यहां पे राजनीती की उन लोगों ने भी राजनीती की आज बीज़ेपी भी इनी का इस्तुमाल करके देश में डंगे फिाद करके अपनी सता लेना चाहती है लेकि फेलियर होगा 800 वरस यहां मुसलमानों ने हकुमत की 800 साल हिंदुस्तान यही हिंदुस्तान था यही वो जमीन थी यहीं पे वो हिंदु भी थी माना के लोग अलग अलग नाम अलग अलग होगे हैं लेकिन धरती तो यही थी ना 800 वरस मुसलमानों ने हकुमत की मुदी को अभी 8 साल होगे तो इतना समझ रहा है कि सारी दुनिया पे कबज़ा कर लेगा पूरी नसल को बरबाद कर देगा और वो लोग भी समझदार बन जाए कि अगर 800 वरस मुसलमानों ने यहां हकुमत की तो हिंदोता को अतना नुकसान नहीं हुआ हो सकता है बीज बीज में कुछ लोग गलत आए उन्होंने लोग के साथ मतलब कुछ भी क्या हो मैं तो जानता नहीं हूँ लेकिन जो इस तरह किसी यह लोग कह रहा है किया होगा लेकिन अब अगर ये लोग आए हैं अब ये लोग भी क्या करना चाहते हैं अब तब अगर मुसल्मानों का वक्त था आज इनको लग रहा हिंदूं का वक्त है आगे क्या होगा कल कल क्या होगा अगर 800 बरस नहीं रहे तो इनका तो आठ साल ये आठ साल में क्या करना चाहते है इस देश पे आम आदमी चाहिए आम आदमी का मुस्तक्बिल चाहिए और उसके लिए हम ये लड़ाई लड़ रहे हैं ना हमें खांदानी राज से मतलब है और ना हमें नेता से अब नेता भी बदलेंगे खांदानी राज भी खत्म होगा जब इस सारी चीजें खत्म होंगी दिली चाहनी में अगर इन चार चीज़ों की कमी है तो अंदाजा लगा लो एक अरब तीस करो लोग की आबादी वाला इतना बड़ा देश और इतनी स्टेटें अगर दिल्ली जैसी राज़न जहां ये मंतरी बैठते हैं जहां पीम बैठता है जहां सारे लोग बैठते हैं पूरे ह लिडिया पर कभी एजुकेशन की बात नहीं होती है हेल्थ की बात नहीं होती है बस जहां दंगे होंगे ट्यार पी के लिए धंगा आदमी पार्टी की तरफ से जो है यहां पर रखी गई थी और इस मीटिंग के दोरान मैं आप सभी को बता दूँ काफी जो लोग यहां प आएंगे और फ्री बिजली फ्री एजुकेशन और फ्री फैसलिटी मेटिकल फैसलिटी जो है वो प्रवाइट की जाएंगी और अगनी पत पे जो है वो तमाम बाच्ची जो है वो महराज मली जी के साथ हुई है आप देखते रहें ट्यालार मुझे दीजिए जादत नमश कर दो है आप